तो चलिए आज की सीओ टीचर की वीडियो क्लास में आपका स्वागत है और आज हम लोग चौथा अध्याय मुगल साम्राज्य का भाग एक और भाग दो का वीडियो मैंने अपलोड किया है, जिसमें मैंने रीडिंग करवाया है और जितनी भी चीजें इंपॉर्टेंट है उसको अंडरलाइन करवाया है। तो आज हम लोग मुगलों की धार्मिक नीति और भारतीय लोगों के साथ उनका मिलन से पढ़ेंगे। इसके पहले वाला हम लोग भाग दो में और उसके पहले वाला भाग एक में पढ़ चुके हैं। भाग एक और भाग दो का वीडियो अपलोड है, आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर सकते हैं। तो आज हम लोग यहाँ से शुरू करेंगे मुगलों की धार्मिक नीति और भारतीय लोगों के साथ उनका मिलन। मुगलों की धार्मिक नीति और भारतीय लोगों के साथ उनका मिलन। तो मुगल की भारतीय नीति क्या थी और दूसरों के साथ उनका कैसा रिश्ता था? अकबर ने भारत में अपने शासन को मजबूत बनाने के लिए बहुसंख्यक भारतीय हिंदू लोगों के साथ अच्छा संबंध बनाने के लिए धार्मिक स्तर पर मेल जोल की नीति अपनाई। ठीक है, धार्मिक स्तर पर क्या किया बच्चों? मेल जोल की नीति अपनाई। अकबर ने अपने राज्य को स्थायी बनाने के लिए भारतीय लोगों की बहुसंख्यक आबादी यानी हिंदुओं का समर्थन प्राप्त करने का प्रयास किया। किसने? अकबर ने। इसी के तहत अकबर ने एक नवीन धार्मिक नीति सुलह एक कुल सर्वत्र शांति को अपनाया। तो देखिए बच्चों, नवीन धार्मिक नीति किसने? अकबर ने। तो सुलह कुल अगर आप है, यह जो नाम है सुलह कुल, यह एक तरह की धार्मिक नीति थी जो अकबर ने अपनाया था हिंदुओं के साथ मेलजोल बढ़ाने के लिए। यह नीति सच्चाई, न्याय और शांति पर बल देता था। यह नीति किस पे बल देता था? आ, सच्चाई, न्याय और शांति पर बल देता था। सुलह कुल अकबर द्वारा भारत में अपनाई गई धार्मिक नीति जिसमें सभी धर्म के मानने वालों के साथ सहिष्णुता का व्यवहार किया गया, धार्मिक आस्था के स्तर पर अंतर नहीं किया गया। ठीक है, तो सभी इस धार्मिक नीति में सभी धर्म के मानने वालों लोगों को अपनाया गया और यह नीति जो है सच्चाई, शांति और न्याय पर बल देती थी। आगे चलिए। अबुल फजल ने सुलह कुल के विचार और नीति को अपनाने में अकबर की मदद की। अबुल फजल जो सलाहकार था, किसका? अकबर का। जहांगीर जहां ने भी इस नीति को अपनाया। औरंगजेब के काल में धार्मिक स्तर पर मेल जोल बनाए रखने की नीति राजनैतिक स्थिति के कारण खंडित हुआ। अकबर ने समाज में नैतिक और एवं सामाजिक मूल्यों के रखने के लिए एक नई नीति अपनाई जिसे हम दीने इलाही के नाम से जानते हैं। ठीक है, तो अकबर ने समाज में नैतिक एवं सामाजिक मूल्यों के रखने के लिए एक नई नीति अपनाई जिसे हम दीने इलाही के नाम से जानते हैं। सभी धर्मों के सार को लेकर इस उसने इस नई नीति का प्रतिपादन किया। तो ठीक है, तो दो नीति इन्होंने अपनाई जो धर्म पर ही आधारित था, धार्मिक ही नीति थी। और इसमें जो है जो दूसरी नीति है दीने इलाही, इसमें नैतिक मतलब जो हमारा नैतिक होता है और जो सामाजिक मूल्य होता है, जो हमारा नैतिक मूल्य होता है, जो हमारे अच्छे विचार होते हैं, उससे संबंधित नीति इन्होंने अकबर ने अपनाई थी अपना संबंध अच्छा बनाने के लिए। जहांगीर और शाहजहां के समय मुगल साम्राज्य। तो जहांगीर और शाहजहां के समय का मुगल साम्राज्य हम पढ़ेंगे। 1605 में अकबर के मरने के बाद, तो अकबर की मृत्यु कब हुई थी? 1605, इसको अंडरलाइन करिएगा। उसका पुत्र जहांगीर बादशाह बना। तो जहांगीर कौन था बच्चों? अकबर के पुत्र थे। जहांगीर कौन थे? अकबर के पुत्र। उसका शासनकाल सामान्यतः शांतिपूर्ण रहा। इस समय अधिक युद्ध नहीं हुआ। फिर भी उसने अपने पिता द्वारा जीते गए क्षेत्र पर नियंत्रण और प्रशासनिक व्यवस्था को बनाए रखा। बंगाल पर मुगल सत्ता को इसने और मजबूत किया। किसने? बंगाल पर। मेवाड़ के राणा के साथ स्थायी शांति स्थापित की। ठीक है, तो मेवाड़ के राणा के साथ इन्होंने क्या किया था? शांति स्थापित की, मतलब अच्छा संबंध बनाया। पंजाब के कांगड़ा क्षेत्र पर अधिकार किया तथा अहमदनगर राज्य के साथ शांति समझौता किया। तो पंजाब के कांगड़ा क्षेत्र में अधिकार अधिकार किया और अहमदनगर राज्य के साथ शांति समझौता किया। जहांगीर के लिए सबसे दुखद रहा कंधार का मुगलों के हाथ से निकल जाना, वह अपनी न्याय निकल जाना, वह अपनी न्याय की जंजीर के लिए जाना जाता था। कौन? जहांगीर। इसके तहत उसने सोने की एक लंबी जंजीर बनवाई जिससे घाटियां बंधी थी। किसने बनवाई थी बच्चों? ये अंडरलाइन करिएगा। सोने की एक लंबी जंजीर बनवाई थी। किसने बनवाई थी बच्चों? जहांगीर ने, जो घाटियां बंधी रहती थी, जितना क्षेत्र उनका था वो बंधा रहता था। और सबसे ज्यादा जहांगीर को दुख किस बात का हुआ? जो कंधार था वह मुगल साम्राज्य के हाथ से निकल गया था। यह राजमहल की दीवार से लटका दिया गया था। ठीक है, किसे? जंजीर को। उसने यह घोषणा करवा दी कि किसी के साथ सरकार अथवा अधिकारी न्यायपूर्ण व्यवहार करती तो वह इस जंजीर को खींचकर अपनी फरियाद सुन सकता है। इसका नाम आदमी पर कितना असर हुआ यह पता नहीं, आम आदमी पर कितना असर हुआ यह पता नहीं। राजधानी के लोग इससे जरूर लाभान्वित हुए होंगे। तो यह जो जंजीर थी, क्या की थी उन्होंने? दीवार पर टंगवा दी थी और इन्होंने घोषणा कर दी थी कि कोई भी अधिकारी अन्यायपूर्ण व्यवहार करती तो इस जंजीर को खींचकर अपनी फरियाद सुन सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। शाहजहां। शाहजहां 1628 में पिता जहांगीर की मृत्यु के बाद शाहजहां गद्दी पर बैठा। तो शाहजहां कौन थे बच्चों? वह जहांगीर के पुत्र थे। ठीक है, पिता जहांगीर की मृत्यु के बाद शाहजहां गद्दी पर बैठा। जहांगीर, पिता जहांगीर मतलब शाहजहां थे जो थे वह जहांगीर के पुत्र थे। आम लोगों के बीच यह ताजमहल के निर्माता के रूप में लोकप्रिय है। ठीक है कि ताजमहल के निर्माता है। बुंदेलखंड और दक्षिण भारत के विद्रोहों को उसने दबाया, मतलब उसे कम किया।
बीजापुर और गोलकुंड जैसे दक्षिण भारतीय राज को अधीनता स्वीकार करने के लिए बाध्य किया। पश्चिमोत्तर सीमा को सुरक्षित करने के लिए मध्य एशिया के बल्ख और बदख्शां पर आक्रमण किया। कंधार को एक बार पुनः अपने अधिकार में किया, लेकिन वह स्थायी नहीं रह सका। मतलब जो कंधार निकल गया था इनके हाथ से, वह फिर से उन्होंने कोशिश की, लेकिन वो भी नहीं बना रह सका। असम के कामरूप क्षेत्र पर भी अधिकार किया, मतलब असम के कामरूप क्षेत्र पर भी अधिकार किया। और इस प्रकार उसके शासनकाल में मुगल साम्राज्य और मजबूत हुआ। किसके शासनकाल में? शाहजहां के शासनकाल में। मुगल राज की सीमाएं भी इस समय बढ़ी। राजनीतिक रूप से शाहजहां का काल मुख्यतः शांतिपूर्ण रहा। यद्यपि मध्य एशिया के अभियान अभियान द्वारा प्राप्त क्षेत्र पर उसका नियंत्रण नहीं रहा। चलिए आगे हम लोग पढ़ते हैं। तो हमने जहांगीर के बारे में पढ़ा, ठीक है, जहांगीर के बारे में पढ़ा। जहांगीर कौन थे? अकबर के पुत्र थे। और शाहजहां के बारे में पढ़ा, शाहजहां कौन थे? वह जहांगीर के पुत्र थे। औरंगजेब का शासनकाल, तो हम लोग औरंगजेब का शासनकाल पढ़ेंगे, ठीक है। पंद्रह सौ छप्पन में बादशाह शाहजहां बुरी तरह बीमार पड़ गया। सब लोग यह मानने लगे कि कुछ दिनों में वह मर जाएगा। शाहजहां के चार पुत्र थे। शाहजहां के चार पुत्र थे, दारा, शुजा, औरंगजेब और मुराद। तो औरंगजेब कौन थे बच्चों? वह शाहजहां के पुत्र थे। चारों बादशाह बनना चाहते थे। शाहजहां ने दारा को अपना उत्तराधिकारी घोषित कर दिया। दारा को, किसको? दारा को। मगर उसके बाकी के तीन लड़कों ने इस बात को नहीं माना, ठीक है। तो शाह क्या किया, शाहजहां ने क्या किया कि अपने पुत्र दारा को क्या किया, उत्तराधिकारी मतलब राजा बनने के लिए घोषित कर दिया। लेकिन जो तीन पुत्र थे वह इस बात को नहीं माने। सब अपनी अपनी सेना लेकर तख्त पर अधिकार के लिए आगरा की ओर चल दिए, ठीक है। भाइयों के बीच कई युद्ध हुए। सारे जो है आगरा की तरफ चल दिए और भाइयों के बीच क्या होने लगा बच्चों? युद्ध होने लगा। अंत में औरंगजेब सफल रहा। वह अपने पिता के जीत जीते जी शासक बन गया। तो जो औरंगजेब उसका बेटा जो था वह जो है शासक बना। शाहजहां को उसने आठ वर्षों तक कैद में रखा। इसके कारण उसकी आलोचना होती है, ठीक है। तो शाहजहां जो थे, शाहजहां के पुत्र थे औरंगजेब, और औरंगजेब ने अपने भाइयों से युद्ध करके जो है शाहजहां के रहते हुए क्या बन गया वो? वह राजा बन गया, शासक बन गया। और शाहजहां को क्या किया था बच्चों, उसने आठ वर्षों तक कैद में रखा था, जिससे उसकी बहुत आलोचना मतलब बहुत बुराई होती है।
आगे, औरंगज़ेब ने साम्राज्य को विस्तारित करने की कोशिश की। इसके तहत सोलह ईस्वी में अहोम राज्य असम को अपने अधीन किया। तो पहले असम का नाम क्या था बच्चों? अहोम था। लेकिन यह अस्थायी रहा। दक्षिण भारत के दो महत्वपूर्ण राज्य बीजापुर और गोलकुंडा को 1686 से सतासी ईस्वी में मुगल राज्य में मिला लिया गया। ठीक है? इस प्रकार औरंगज़ेब के समय मुगल साम्राज्य अफ़गानिस्तान से लेकर तमिलनाडु तक फैल गया। तो औरंगज़ेब ने बहुत जगह अपने साम्राज्य को बढ़ाया। राज्य के इस विस्तृत रूप ने कई नई समस्याएँ औरंगज़ेब के समक्ष खड़ी कर दी। मतलब बहुत सारी समस्याएँ आने लगी। इनमें एक था वेतन के मद में मिलने वाले जागीरों की कमी। ठीक है तो जागीर की कमी होने लगी, क्योंकि प्रशासनिक वर्ग का स्वरूप साम्राज्य फैलने के साथ काफ़ी बढ़ गया था और उनके लिए जागीर कम पड़ने लगी। जागीर मतलब ज़मीन जो दी जाती थी मनसबदार को, इससे इसने पूरे राज्य को अस्त व्यस्त कर दिया था। इसके परिणाम घातक रहे, जो आगे मुगल राज के पतन के कारकों में महत्वपूर्ण हो गया। ठीक है? तो बहुत ज़्यादा औरंगज़ेब ने अपने साम्राज्य को फैलाया था। तमिलनाडु तक उन्होंने उसने अपने जो है इस अपने साम्राज्य को फैलाया था और जिस वजह से जो जागीर थी वह कम पड़ने लगी और इसलिए धीरे धीरे उस राज का पतन का शुरुआत होने लगा। तो अब हम लोग आगे पढ़ेंगे मुगल साम्राज्य के पतन के कारण मतलब मुगल साम्राज्य किस प्रकार खत्म हुआ, उसका कारण क्या था। अठारहवीं शताब्दी में मुगल साम्राज्य छिन्न भिन्न होने लगा। कब? अठारहवीं शताब्दी में। पतन के कुछ कारक तो सत्रहवीं सदी में ही प्रस्तुत हो चुके थे, पर वास्तविक कमज़ोरी अठारहवीं शताब्दी में दिखाई पड़ी। औरंगज़ेब की मृत्यु 1707 में हुई। उसके उत्तराधिकारी उस विशाल साम्राज्य को संभाल पाने में सक्षम नहीं थे, मतलब वो संभाल नहीं पाए जो उनके उत्तराधिकारी थे, जो उनके लोग थे। इसके साथ अन्य समस्याएँ भी थी। एक शासक के मरने के बाद उत्तराधिकार के लिए संघर्ष सामान्यतः होता था। मतलब अगर कोई जो है, अगर शासक जो शासन करता है, अगर वो मर जाता है तो उसका जो उत्तराधिकार होता है वो बहुत सारे लोग होते हैं, उसमें संघर्ष होता है, मतलब लड़ाई होती है। इसमें धन और सैन्य शक्ति नष्ट होती गई। प्रभावशाली पदाधिकारी इस स्थिति में किसी एक राजकुमार के साथ मिलकर अपना स्वार्थ साधना चाहते थे। वस्तुतः मुगलों के परवर्ती शासक महत्वपूर्ण पदाधिकारियों के हाथ की कठपुतली थे। इसने संपूर्ण प्रशासन को गुटों में विभक्त कर दिया। शासकों के कमज़ोर होने पर महत्वपूर्ण प्रांतों के गवर्नर स्वतंत्र शासक के रूप में व्यवहार करने लगे। ठीक है, तो क्या किए उत्तराधिकारी जो थे वो आपस में ही काफ़ी लोग लड़ने लगे और जो पूरा प्रशासन था वो क्या हो गया बच्चों, पूरा जो संपूर्ण प्रशासन था ना गुट में, छोटे छोटे गुट में, गुट समझते हैं ना, छोटे छोटे गुट में विभक्त हो गया, मतलब अलग अलग बट गया और इससे जो है वह शासन जो है वो कमज़ोर पड़ गया।
और जो गवर्नर होते थे अलग अलग जो प्रांत के, राज्य के जो गवर्नर होते थे, वह अपने आप को शासक के रूप में ढाल लिए। पतन का एक मौलिक कारण आर्थिक कठिनाइयाँ थी। आर्थिक कठिनाइयाँ मतलब पैसे रुपए की कमी। इस समय तक न तो पर्याप्त धन बचा था और न ही जागीर जो अधिकारियों को दी जाती। तो न ही धन था प्रशासन के पास और न ही जागीर थी कि आप जिसको मनसबदार को या अधिकारी को आप पैसा या वेतन दे सकें। जमींदार असंतुष्ट थे क्योंकि मनसबदार का उन पर कठोर नियंत्रण था। वे समझने लगे कि ये लोग आमदनी का बड़ा भाग स्वयं रख लेते हैं। अतः उनका मनसबदारों से संघर्ष हुआ। किसका? जमींदार का मनसबदारों से संघर्ष हुआ। जमींदार का मनसबदारों से संघर्ष हुआ। क्यों? क्योंकि मनसबदार की का मनसबदार जो थे उनका जमींदार पर बहुत ज़्यादा नियंत्रण, बहुत मतलब कंट्रोल करते थे उसको। लगान की दर ऊँची होने के कारण किसान अधिकाधिक गरीब होते गए, अतः उन्होंने जमींदारों के साथ विद्रोह किया। किसने? किसान ने। चूँकि मुगलों का संघर्ष कई जगहों पर चल रहा था, अतः उन्हें धन की ज़रूरत थी जो प्राप्त नहीं हो पा रहा था। इससे आर्थिक संकट अत्यधिक बढ़ गई। चलिए आगे बढ़ते हैं। मुगल प्रशासन भी असक्षम होता जा रहा था। मनसबदारी प्रथा में अनेक परिवर्तन हो गए थे। उनकी संख्या अकबर के समय से तीन गुना बढ़ गई। वे लगान वसूली का पूरा हिसाब राजा को नहीं देते थे। ठीक है, मनसबदार जो थे पूरा हिसाब नहीं देते थे राजा को। सैनिकों की संख्या भी उन्होंने घटा दी। उनका स्थानांतरण स्थानांतरण भी अब नहीं होने लगा, इसलिए वे स्थानीय सरदारों के समान व्यवहार करने लगे थे। मतलब उनका एक जगह से दूसरी जगह वो नहीं जाते थे, एक ही जगह रहते थे और अब स्थानीय सरदारों जैसा उनका व्यवहार हो गया था। मनसबदारों की बढ़ती संख्या के कारण उनको वेतन के रूप में मिलने वाली जागीर की कमी हो गई। उनमें जागीर प्राप्त करने की होड़ शुरू हो गई। प्रत्येक अधिकारी इसी प्रयास में लगा रहता था कि अच्छी ज़मीन उसे मिले, जागीर पर नियंत्रण भी अस्थायी होता था, क्योंकि प्रशासक एक दूसरे के विरुद्ध षड्यंत्र कर जागीर की अदला बदली करवा देते थे। इस प्रकार जागीर का यह संकट संपूर्ण मुगल प्रशासन को छिन्न भिन्न कर दिया। तो सबसे बड़ा कारण था कि जागीर जो थे, उनका जो जागीर नहीं थी, पैसे नहीं थे और मनसबदारों को देने के लिए पैसा नहीं था, आर्थिक संकट था, जिस वजह से इनका मुगल शासन जो है, प्रशासन, वो छिन्न भिन्न मतलब बिल्कुल खत्म होने लगा। मुगलों का सैनिक क्षमता और शक्ति भी कमज़ोर हो गया था। अब उच्च अधिकारी की संख्या का अनुपात बहुत बढ़ गया था। सेना की निपुणता पहले जैसी नहीं रही, मतलब सेना भी बहुत अच्छी निपुण नहीं थी, अच्छी नहीं थी।
किसी समय मुगलों का तोपखाना विश्व में प्रसिद्ध था, लेकिन अन्य सेनाओं की तुलना में अब यह तकनीकी रूप में पिछड़ गया था। बंदूकों और तोपों के उन नवीनतम नमूनों में मुगलों की अब कोई रुचि नहीं रह गई थी, जिनका प्रयोग संसार के अन्य देश कर रहे थे। मतलब बहुत सारी तकनीकें बढ़ते गए, दूसरे देश जो है बंदूक का, तोप का उपयोग कर रहे थे, लेकिन मुगल साम्राज्य जो था, शासन जो था, उनको अब इस चीज़ में रुचि नहीं रह गई थी। सैनिकों को प्रशिक्षण देने के स्थान पर वे विदेशियों को अपनी तोपों को चलाने के लिए नियुक्त कर संतुष्ट हो जाते। इन्होंने नौसेना के विकास की और भी को ध्यान नहीं दिया। उनको यूरोपीय देशों के आक्रमण की कोई आशंका नहीं थी। यूरोप में नवीन विज्ञान का विकास हो रहा था। वहाँ के विचारशील व्यक्ति नया ज्ञान प्राप्त करके नवीन अनुसंधान मतलब बहुत सारे रिसर्च कर रहे थे। मुगल कालीन भारत इन और मतलब दूसरे देशों में विज्ञान बढ़ रहा था, बहुत सारे रिसर्च हो रहे थे, अनुसंधान हो रहे थे और वह आगे बढ़ रहा था, लेकिन मुगल साम्राज्य जो था, इन ये जो नई नई चीज़ें थी खोजों पे हमेशा उदासीन रहा। मतलब इसने कभी मुगल साम्राज्य ने इन चीज़ों पर ध्यान नहीं दिया। अभिजात्य वर्ग के लोग और धनी व्यापारी विलासितापूर्ण जीवन व्यतीत करने में ही रुचि लेते थे। मतलब उनको कोई भी इंटरेस्ट नहीं था, ठीक है? अब वो बिल्कुल इस चीज़ में रुचि नहीं लेते थे। इस विलासितापूर्ण जीवन से अठारहवीं शताब्दी में देश का चारित्रिक और सामाजिक पतन हो गया। अभिजात कुल के लोग अपना समय आलस और शराब पीने में नष्ट कर देते थे। तो इस समय के जो लोग थे, वो आलसी हो गए थे और शराब पीने में अपना जीवन नष्ट कर दे रहे थे। मुगल शासकों के समक्ष अपनी ही परेशानी एवं समस्या बहुत अधिक थी, तभी उन पर उत्तर पश्चिम से भी हमले किए जाने लगे। इन आक्रमणों ने मुगलों की शक्ति समाप्त कर दी। किन्होंने? उत्तर पश्चिम से जो हमले हुए, उससे इनकी शक्ति खत्म होने लगी। पहला आक्रमण सन सत्रह ईस्वी के ईरान के शासक नादिर शाह ने किया और राजधानी दिल्ली को तहस नहस कर दिया। मुगल उसके सामने झुक गए। किसके सामने? नादिर शाह, ईरान के शासक नादिर शाह। तो नादिर शाह कौन थे? ईरान के शासक थे और इसने मुगलों पर आक्रमण किया और दिल्ली को तहस नहस कर दिया। मुगल उसके सामने झुक गए। उसने भारत से मन चाहा धन लूटा। समकालीन लेखकों ने लूट का विवरण देते हुए बताया है कि नादिर शाह ने साठ लाख रुपए, हज़ारों सोने के सिक्के, एक करोड़ रुपए के सोने के बर्तन, पचास करोड़ के हीरे जवाहरात जिसमें शाहजहां द्वारा बनवाया गया तख्ते ताउस। तख्ते ताउस किसने बनवाया था? शाहजहां ने। मयूर सिंहासन और कोहिनूर हीरा भी शामिल था। मतलब तख्ते ताउस क्या था बच्चों? मयूर यानी मोर का सिंहासन, मोर जैसा सिंहासन जो था वो मोर के रूप का, ठीक है, उसे तख्ते ताउस कहा जाता। किसने बनवाया था? शाहजहां ने।
सब कुछ जो है इसने लूट लिया था, लूटा गया। मयूर सिंहासन बेशकीमती रत्नों से बना था। लूट का यह विवरण भारत की संपन्नता को भी दर्शाता है। मतलब हमारा भारत कितना संपन्न था, इस बात को यह दर्शाता है। कब? समकालीन लेखकों ने, जो लेखक थे जिन्होंने इनका विवरण किया था, लिखा था, उसमें यह पाया गया था। नादिर शाह के बाद अफगान सरदार अहमद शाह, नादिर शाह के बाद अफगान के सरदार अहमद शाह अब्दाली ने भी कई आक्रमण किया। इसने मुगलों के साथ साथ प्रमुख भारतीय शक्ति मराठों को भी कमजोर किया। इन आक्रमणों के बाद मुगल साम्राज्य दिल्ली के आसपास तक सीमित रह गया। ठीक है, मुगल साम्राज्य कहाँ तक सीमित रह गया? दिल्ली के आसपास। मुगल साम्राज्य किसी तरह अठारह ईस्वी तक बना रहा, लेकिन इसकी शक्ति नए क्षेत्रीय राज्यों में विभक्त हो गई, मतलब अलग हो गई। इस तरह मुगल साम्राज्य का पतन हो गया। राजधानी दिल्ली एक कमजोर नगर रह गया, परंतु उस संस्कृति और जीवन के उन तरीकों का जो मुगल साम्राज्य के वैभव और विलास के अंग थे का अंत नहीं हुआ। मतलब संस्कृति और जीवन जो तरीके मुगल साम्राज्य, मतलब जो मुगल साम्राज्य की जो जीवन की स्थिति थी, जो उनका तरीका था, वो खत्म नहीं हुआ। उसकी वैभवशाली परंपरा उसके अवशेष पर पैदा हुई शक्तियों के पास पहुंच गई जो 18वीं शताब्दी में उदित हुई थी। इस सदी का इतिहास इन्हीं राज्यों या क्षेत्रीय शक्तियों का इतिहास है। इन राज्यों में मुगल वैभव की झलक अब भी देखी जा सकती थी। इन राज्यों के विषय में आप आगे के अध्याय में पढ़ेंगे। तो मुगल साम्राज्य का तो पतन हो गया, लेकिन बहुत सारी शक्तियां जो है वो अठारहवीं शताब्दी में भी गई, जिसके बारे में हम लोग आगे पढ़ेंगे। तो यह अध्याय बच्चों हम लोग का खत्म हुआ। इतिहास को पढ़ना बहुत जरूरी है। इतिहास में उसको पढ़ना पड़ता है, समझना पड़ता है और याद रखने की चीज है, बार बार इसको रिवीजन करने की चीज है। तो अगले वीडियो क्लास में बच्चों हम लोग ये क्वेश्चन आंसर इसका हम लोग, मैं इसका आपको रिटन नोट्स दूंगी, क्वेश्चन आंसर के रिटन नोट्स दूंगी।